बिहार में ताबरतोड 23 IPS आफिसर की ट्रांस्टर पोस्टिंग हुई है इसमें बड़ी खबर ये है कि पटना की SSP दबंग महिला IPS अधिकारी गरिमा मलिक को बनाये गया है आपको बता दें कि इससे पहले दर्भंगा की SSP थी गरिमा मलिक जीने अब पटना का प्रभार सौपा गया है गरिमा मलिक अब पटना की नई SSP होंगी SSP मनु महराज के प्रमोशन के बाद से पटना के SSP का पत खाली था और अब ट्रांस्फर पोस्टिंग किया गया है 23 IPS ऑफिसर्स का जिसमें गरिमा मलिक को पटना का SSP बनाये गया है आपको बता दें कि गरिमा मलिक एक सीनियर IPS अधिकारी है इससे पहले वो गया के SSP पत पे भी रह चुकी है और बहतर पुलिसिंग के लिए गरिमा मलिक को जानना जाता है के द्वारा अस्थापित की गई तो कई ऐसे बड़े कार हैं जो कि गरिमा मलिक ने बिहार में IPS पद पर रहते हुए के पद पर रहते हुए उन्होंने किये हैं आपको बता दें कि अभी फिलहाल SSP मनु महराज के जगह के बाद गरिमा मलिक को यहां का पटना का प्रभार दिया गया है गरिमा मलिक के काफी अनुभाव IPS अधिकारियों में से एक मानी जाती है ऐसे कई केसे रहे जिन्होंने उनको काफी आगे बढ़ाने में मदद किया गरिमा मलिक को बेहतर पुलिसिंग के लिए भी जाना जाताएं इसके साथी साथ जो उनके साथ काम करने वाले आधिकारी हैं वो भी IPS गरिमा मलिक के बारे में बताते हैं उनका जो हैड ट्रांसफर मुंगेर कर दिया गया है मुंगेर जोन का पदभार समऻालेंगे आपको बता दें कि गरिमा मलिक लगतार सुर्खियों में बनी रहती हैं वो अपने तेज तर्रार पुलिसिंग के वज़़ से ही जानी जाती है S.S.P. मनुमाराज के बाद पटना में S.S.P. की पोस्ट खाली हो गई थी ऐसे में देखना होगा कि पटना में बढ़ रहे क्राइम को ले करके S.S.P. गरिमा मलिक आप कौन से कदम उठाती है क्या S.P. गरिमा मलिक बिहार सरकार की उमीदों पर खरा उतरती है या फिर नहीं ये तो देखने वाली बात होगी फिलाल पटना का प्रभार अब SSP गर्वे मलीक के कंदों पर डाला गया है तो गरम पोस्ट की रिपोर्ट